हेलो फ्रेंड्स, टेस्टी ट्रीट्स में आपका स्वागत है। आज मैं chana dal से बनी हुई एक मसाला वड़ा की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ 1 कप chana dal लिया है। इसे 1 घंटा पहले ही भिगो कर रख दिया था, जिससे ये अच्छी तरह फूल गया है। chana dal को पानी से अलग कर दें और ग्राइंडिंग जार में डालकर एक दरदरा पेस्ट तैयार कर लें। इसे हमें पल्स मोड पर पीसना है, जिससे ये दाल हल्के मोटे ही पिसे रहेंगे। इसमें कुछ देखिए हल्के टूटे टूटे चने दाल भी दिख रहे हैं। हमें इसी तरह पीस लेना है। कूटने वाले में 1 चम्मच धनिया डालें, 7 से 8 लहसुन, 4 हरी मिर्च और 2 इंच अदरक का टुकड़ा डालें। आप इन सभी को पीस कर भी डाल सकते हैं, लेकिन कूट कर डालने से इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। इन सभी का भी एक मोटा पेस्ट बनकर तैयार हो गया। दाल को एक बाउल में डाल दें। इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच jeera powder, आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर और आधा चम्मच साबुत जीरा डालेंगे। इसमें कुटा हुआ अदरक लहसुन भी डाल दें। ये करीब 2 चम्मच के है। इसमें 2 कटा हुआ प्याज डालें। प्याज को बारीक मैंने काट लिया है। अगर प्याज बड़ी है तो आप 1 डालें। एक बार इन सभी को हमें मिला देना है। अब इसमें 4 चम्मच चावल का आटा डालें। चावल का आटा डालने से वड़ा बहुत कुरकुरा बनकर तैयार होगा। इसमें स्वाद अनुसार नमक, आधा चम्मच Ajwain और आधा चम्मच Kalongi डालना है। इसे हमें अब अच्छी तरह हाथों से मिला लेना है। ये हल्का चिपचिपा डो बनकर तैयार होता है। देखिए मैं गोला बना रही हूँ और फिर इसे हाथों से चिपटा कर रही हूँ तो ये बिखर जा रहा है। इससे पता चलता है कि ये डो अभी हार्ड है। इसमें 1 चम्मच के करीब पानी डालेंगे और इसे लूज़ कर लेंगे। अगर डो लूज़ बने तो उसमें चावल के आटा की क्वांटिटी बढ़ा दें। इसका हमें एक बॉल तैयार कर लेना है। जब एक चिकना बॉल बन जाए तो हथेली से इस तरह दबा देंगे।
हथेली से इस तरह दबाने से क्या होगा कि ये बीच से मोटा और किनारे पतला रहेगा। ये बिल्कुल देखने में मार्केट जैसे बड़ा का शेप हो जाएगा। मैं आपको एक और बनाकर दिखा दे रही हूँ। हाथों से गोल करें और फिर दबा दें। वैसे तो आप इसे अपनी पसंद का कोई भी शेप दे सकते हैं। आप इसे लंबा भी बना सकते हैं या बॉल भी बना सकते हैं, पर इस तरह बनाने से ये बहुत जल्दी जाता है। तैयार बड़ा को हमें फ्राई कर लेना है। इसके लिए गैस पर एक कढ़ाई रखेंगे, उसमें तेल डालेंगे। तेल जब मीडियम गर्म हो जाए तब इसमें वड़ा को एक एक कर डाल देंगे। कढ़ाई में जितना वड़ा आए उतना डाल दें और लो मीडियम फ्लेम पर इस वड़ा को हमें फ्राई कर लेना है। इस वड़ा को हमें गोल्डन ब्राउन कलर का होने तक फ्राई करना है। वड़ा को दोनों तरफ से उलटते पलटते हमें अच्छी तरह फ्राई करना है। एक बार आप इस तरह मसाला वड़ा बनाकर ज़रूर ट्राई करें। बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी वड़ा बनकर यह तैयार होता है। वड़ा जब गोल्डन ब्राउन कलर का हो जाए तो इसे बाहर निकाल लेंगे। इसी तरह हमें सारे वड़ा को फ्राई कर लेना है। chana dal को मोटा पीसने के कारण ये वड़ा ऊपर से देखने में भी बहुत अच्छा लगता है। और हाँ, अगर आपको मेरी यह रेसिपी पसंद आई तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। देखिए वड़ा बनकर तैयार है। मैं आपको एक तोड़ कर दिखाती हूँ। अंदर तक ये वड़ा अच्छी तरह पक गया है और बहुत ही क्रिस्पी बना है। इस वड़ा को आप चटनी के साथ सर्व करें। और इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद।